हेलो दोस्तों मैं सवरों बलिक आप सभी का टोपी के स्टेड में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज डीजिनिंग के वीडियो में हम देखने वाले डीजिनिंग के टोप प्रिविएस इयर कोशन जो कि आपके एक्जाम में कहीं बार आ चुके हैं तो ये वीडियो पहुत ही जादा इंपोटेंट रहने वाले हैं इसको सीरियसली पूरा एंड तक देखेगा और इसमें ट्राइ भी करिएगा कि आप कितने कोशन सही कर पाते हैं और जो दोस्त अब तक चैनल साथ में नहीं जुड़े हैं आर्पयापैसाई के लिए 20 टेस्ट 120 रुपे में गुरूपडी के लिए भी वीडियो के लिए भी एल्पी सिप्डे 2 के लिए भी ठीक है इन सभी के लिंक के नीचे डिस्केप्शन बोक्स में अगर आप परचेज करना चाते हैं तो नीचे को लाइक षेर भी ज़रूर करेंगे ठीक है तो यहां पर पहला कोशन है खुद भी करेंगे और इसकी अंसर मैं बताए कना देता हूं फिर तो यहां पर इसमें क्या चल रहा है इसमें माइध शीज्य अच़न उपशन आपको बताना है कैसे आएगा ठीक है आपको यहाँ पर करना है माइनस 6 करेंगे तो 28 और माइनस 6 करेंगे तो आपको कितना हो जागा 22 तो आपका राइट आंसर 22 आ जागा यानिकि option भी राइट आंसर हो जाएगा ठीक है तो simple है इस तरीके की series कहीं बार आती है exam में तो आप समझ जाएंगे अगर इस तरीके की second series चलती है आपकी second number increase degree चलता है तो आप समझ जाएंगे ठीक है next आपका question number 2 है try करिए वीडियो को रोब करके और आप answer बताईए इसमें भी आपका यही सबसे पहले तो आपको alphabet के number पताना चाहिए पताना चाहिए आपको C तीसरे number पे आता है A पहले पे आता है G साथ वे पे आता है ठीक है E 5W पे आता है और K आपका आता है 11W पे ठीक है I आता है 90W पे O आता है 15W पे M आता है 13W पे इस तरीके से आपको पताऊना चाहिए अगर आपको इस तरीके से पता है तो आप खुद देख लीजे तीन में से तीन के बाद एक लिखा है तो minus 2 फिर एक के बाद प्लासिक्स करेंगे कितना हो जगा 19 और 19 पर क्या आता है S ठीक है फिर उसके बाद माइनस 2 करेंगे तो 19 बिसे 2 माइनस करेंगे तो 17 और 17 पर क्या आता है आपका Q तो यहाँ पर आजाएगा S और Q S Q is the right answer याणि कि देख लिए आप option ही right answer हो जाएगा तो आप समझ गेंगे इस चीज को यहाँ पर रोल किस चीज करा है सबसे बड़ा यहाँ पर सबसे बड़ा रोल रहा है कि alphabet के numbers का अगर आपको पता है इस तरीके से की C तीसरे पाता है A पहले पर आता है तो आप खुद समझ जाएगा ना कि इनके बीच में difference कितना two का फिजी साथ वे पाता है इनके differences है तो इस तरीके से difference का पता से जाएगा तो शीरीज का खुद ही पता से जाएगा तो यहाँ पर ग्रास ओपर तो इसमें से आपको बताना है कि इन चारों ओप्शनों में से कौन सा नहीं बनाया जा सकता तो नहीं का आप कैसे find out करेंगे देखे यहाँ पर अगर मैं बात करूँ इस A ओप्शन की तो इसमें H आ रहा है ये भी है O है ठीक है P B है E B है यानि कि यह बन सकता ह फिर S इसकी बात करूँ second option की तो देखे बहुत speed से ये काम हो सकता है इसमें आपको देखने की करने की जो मैं कर रहा हूँ इसकी करने की ब्यूरती देख की आप पता कर सकते है फिर यहाँ पर इसकी देखते है gram की G है आपका ठीक है R B है A B है बट इसमें M कहीं पर नहीं है और इसमें M है तो इसका मतलब क्या हो गया यह नहीं बना जा सकता तो यही आपका right answer बन जाएगा यहाँ पर यही पूछागा है कि इन नहीं बना जा सकता इन अक्सरों का प्रियोग करके इन में से कौन सा नहीं बना जा सकता यह आपको बताना है तो option C नहीं बना जा सकता ठीक है बिल्कूल वैसे ही आपको ये थंडर बोल्ट में भी देखना है सोरी कौन सा नहीं बना जा सकता तो यहां पर अगर मैं पहले उप्षिन की बात करूँ तो यहां पर B है ठीक है इसमें भी है E B है N B है और D B है तो यह तो बन सकता है ठीक है नेक्स्ट अगर मैं करूँ तो B है O है T है और यहां पर H है H B है और E भी है और R भी है तो यह भी बन गया फिर नेक्स्ट अगर मैं इसकी बात करूँ B भी है ओ भी है बट यहां पर देखे कहीं पर डबलू आपको नजर नहीं आएगा ठीक है देख लीजे आप इसमें पूरी स्पेलिंग में क कोश्चन नमबर 4 सिंपल है इस टाइप का कोश्चन भी एक्जाम में जरूर देखने को मिलेगा नेक्स्ट कोश्चन पर चलते हैं कोश्चन नमबर 5 एक बड़ जल्दी से ट्राई कर लीजे फिर मैं इसका राइटांसा बता देता हूं यहां पर बोला जा रहा है एक दो प ठीक है तो उनमें रेल गाड़ी ए पस्चिम की और 50 किलोमेटर परती गंटा की गती से दूसरी विपरित दिसावाली रेल गाड़ी बी पूर की और 40 किलोमेटर परती गंटा की गती से चलती है तद अनुसार तीन गंटे बाद उनके बीच की दूरी कितनी रह जाएगी यह आपको बताने कि तीन गंटे बाद उनके बीच की दूरी की दिन रह जाएगी तो दोस्तों यहाँ पर मैं इसकी अगर मैं बात करूँ इस परसन की तो यहाँ पर 200 किलोमेटर की दूरी की पूरी यह है ठीक है तीन गंटे बाद की बाद की गयी यान कि यह इधर से इधर को सिंपल है यहाँ तक को दिख्त नहीं है न यह 40 किलोमेटर परती घंटा चल रहे हैं यह 50 किलोमेटर परती घंटा चल लेहin अब मुझे यह बते 3 गटे बाद पूछा है कि कितनी दूरीन के बीच में बच जाएगी तो 3 गटे में कितरा चल चुकी होगी यह कितरा चलेगी पहले सिकी बात कर लएदे 5 या 15 निकि 500 km यह चल चुकी होगी फिर यहाँ पे मैं B-Train की बात करता हूँ ये कितना चल चुकी होगी तीन गंटे में तो 120 किलोमेटर ये चल चुकी होगी वही इसका मतलब इन्हों ने अपने आपको क्रोस करके इस तरीके से ये इतने आगया चुकी होगी और ये इतने आगया चुकी होगी क्योंकि 1200 यह खुड चल चुकी है, और 120 यह चल चुकी है, तो यहाँ पे आपका, जुनकि किलमेटर तो कीवल 200 यह 100 यह जादा सु चल चुकी है, आ तो यह इधार आ चुकी होगी और यह इधार आ चुकी मोई तो पूँचे इनके बीच की दूरी.? आपको इन दोनों के भीच का difference निकाल लीजिए आपका कितना हो जाएगा 30 km आएगा यही आपका राइट आणसर बन जाएगा ठीक है तो 30 km इस दर आएट आणसर आसे गरता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा भई ठीक है अगर समझ में नहीं आया तो question number डालके नीचे comment box में पूझ लिजएगा इसका राइट आणसर भी हो जाएगा next question पे चलते है question number 6 जल्दी से try करी है इस type के question मैं आपको लड़ी बहुत सारी करा चुका हूँ और आपको ये करने भी आने चाहिए क्योंकि ये question जुरूर एकजाम में पूझे जाते है अक्सरों का कौन जा समूख खाली स्थानों पर क्रमवार रखने में दी गई अक्सर संगला को पूरा करेगा तो यहां पे इस स्रीज को पूरा आपको करना है कैसे करेंगे भई मैंने आपको बताया था सबसे पहले count कर लीजे यहां पर चार चार के पेर बना लेता हूँ दो दो चार दो और दो चार दो दो चार दो दो चार ठीक है अब आपने चार चार बनाने के बाद में एक चीज नोट करी होगी कि यह पूरा का पूरा बन के त्यार होगा A, B, B, N ठीक है तो इसका मतलब यही बन रहा होगा देख लिजे हैं आप पर लगके A, B, B, N A, B, B, N A, B, B, N वहीं समझ गे ना तो यहाँ पर चल क्या रहा है A, B, B, N तो आप देख लिजे B, N, B, B, A, N यह कौन से में आएगा B, N B, N इसमें है और बागकी B, N इसमें है फिर B, B इसमें भी है इसमें भी है A, N इसमें है इसमें नहीं है यानि कि option B आपका right answer हो जाएगा तो यहाँ पर आप खुद समझ के देखिए कि आपको answer question में ही मिल चुका था यह वाला answer आपको question में ही मिल चुका था कि इसमें series क्या चल रही है बस आपने तो इसको fill किया है और इस type के कई बार question आपको बिल्कुल exam में देखने को मिल जाते हैं तो यही आपके trick होती है shortcut होते हैं कि कई बार आप option से question को कर जाते हैं और कई बार आप खुद सोच करके इस तरीकी से question कर जाते हैं और यहाँ पर मान लिजे आपका चलो यह भी मैं बिसमान लेता हूँ तो a, b, n लिखा है तो आप b रखके देखिए यह रखके देखिए वैसे भी आप इसको try कर सकते हैं बिल्कुल मैं यह भी नहीं बोलना हूँ कि आपको pattern पूरा पूरा complete मिल जाएगा जैसे इस question है मिल गया तो इस तरीके से question को करेंगे तो 100% question हो जाएगा इतना hard नहीं होता है जितना आप इसको मानते है इस सीरीज को ठीक है चलिए question next पर चलते है next आपका coding decoding का question है जिसमें पूछा जा रहा है question number 7 आई थिंगे यदि firewood को एक कूट भासा में यह लिखा जाता है ERFDWW लिखा जाए तो उस कूट भासा में fraction को किस परका लिखा जाएगा ठीक है तो यह आपको बताने है भाई यह coding decoding का question है और देखे coding इस पर किस तरीके से की गई है firewood लिखा है इसको दो भाग में divide कर ले गया firewood को और यहाँ पर F को इस तरीके से नीचे लागे लिखा गया E को यहाँ लिखा गया I को यहाँ पर R को यहाँ ठीक है W को यहाँ पर D को यहाँ पर O को यहाँ पर O को यहाँ पर समझ गया आप कोई दिक्कत नहीं है यानि कि इस तरीकी से cross आपके यहाँ पर coding चल गया भाई समझ रहा है ना cross coding मतलब यह वाला तो जो आपका first में था यह बीच में आपके रखगा गया कुकि यह firewood तो पूरा का पूरा है और यह आपका उठा के यहाँ पर बीच में रखगा गया फिर यह इधर से आपके रखगा गया दूसरे number पे यह उधर से रखगा गया इस तरीके से पूरा चलती रही recording ठीक है? तो इसी तरीके से आप इसको कर देंगे, fraction को तो यहाँ पर आप करेंगे, तो क्या होगा? fraction को अपने दो भाग में divide कर लिया फिर f को आप नहीं हाँ पर रखा c को आपने हाँ पर रखा R को यहाँ पर रखा, A को यहाँ पर रखे दिया T को यहाँ पर रखे दिया, N को यहाँ पर रखा I को यहाँ पर, O को यहाँ पर C, A, R, F, N, O, I, T आपका यह वाला right answer बन जाएगा ठीक है वही तो coding, recording तो आपकी कहीं तरीके से हो सकती है बहुत तरीकों से हो सकती है आपका ऐसे भी coding हो सकती थी ठीक है, यह ऐसे रख देते यह इस तरीके से भी coding हो सकती थी ठीक है, ऐसे भी यह हो सकती थी दो का, आपको दो-दो की इस तरीके से, इस तरीके से तो यह होई है वैसे, बट यहाँ पर और भी बहुत तरीकी हो सकते थे जैसे आपका ये भी हो सकती थी बस सीधा उसके नीचे उसका opposit रख दिया जाता ठीक है या फिर दो-डो का पेर बन के भी ऐसे रख रह चाहर जा सकता था यानि कि इनकी इन दौनों का पेर बना थे बहुत तरीकी हो सकते हैं यह आपको बस पता होना चाहिए कि किस किस तरीकी से रखा जा सकता है वो आप जब कोशन को करेंगे तो step पर step आप जल्दी से जल्दी सारे की सारी type को मतलब करके देख लेना कि कौन से यहाँ पर fit बैठ रहा है ठीक है चलिए next question पर चलते है next question number 8 आपका यह है try कर यह बहुत ही simple सा question है यहाँ पर बोला जा रहा है बस में एक लड़की की और इसारा करते हुए एक आदमी ने अपने मित्र से कहा वै एक लड़की की और इसारा करते हुए एक आदमी ने अपने मित्र से कहा वै मेरे पिता की पतनी मेरे पिता की पत्नी के एकलोते पुत्र अब पिता की पत्नी यानि की मा और मा का एकलोता पुत्र यानि की वो खुद हो गया जो बात कर रहा था वो खुद के बारे में कर रहा था एकलोते पुत्र की पुत्री है तो इसका मतलब जिसकी तरब को उसने इसारा किया था वो उसकी पुत्री हो जाएगी लड़की उस आदमी से किस परकार संबन्द है तो पुत्री आपका राइटान से हो जाएगा ठीक है तो B हो गया वह नहीं कि आपको इसमें कुछ भी करने की जुरत नहीं पड़ी है मा का पुत्र यानि कि वो खुद हो जाएगा कि पुत्री यानि कि उसकी डोटर उसकी पुत्री खुद की पुत्री की बात कर रहा हो तो उसकी पुत्री है, तो इसका मतलब यहां पूचा, लड़की उस आदमी से किस परकार से संबनदित है, तो पुत्री आपका राइट आंसर हो जाएगा, तो आशे करता हूं कि आपका यह राइट आंसर आ गया होगा, और आपकी समझ में भी एक question आ गया होगा, next question पे चलता यह आकरती वाली सीरी चल रही है और क्या इसमें नेक्स्ट आएगा देखे थोड़ा सा दिमक लगा के बहुत ही सिंपल सा यह कोशन है यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो जो पहली आकरती थी उससे अपोजित मतला अलग दूसरी आकरती है अब देखे यह तिर्बूज यहा यहां पर आ गया multiply यहां था यह ऊपर चला गया यह right का side में था यहां पर था इधर आ गया ठीक है फिर पट दीसरे नंबर की जो यह figure है आपकी यह same है यह same है बिल्कुल जैसे यह थी बिल्कुल वैसे लिखती गई है तो जब भी यह वाला pattern होता है ना तो उसमें आप एक जान रखेगा इन दोनों का relation same रहेगा तो इन दोनों का relation same रहेगा यह analogy को कोई question बन जाता है यहां पर यही pattern है कि इन दोनों का relation तो इन दोनों का relation ठीक है तो इन दोनों का relation तो इन दोनों का relation भी same हो जाएगा तो आपका एक आकरती ऐसी देखने है जो बिल्कुल इस तरीक यह है यह है यह है तो आपका यह option देखे डी भी यहाँ पर मुझे लग रहा है काम कर रहा है देखे तिर्बुज भी आपका right भी है गोल भी है यह नहीं यहाँ पर दूसरा तिर्बुज आ गया तो यह भी नहीं होगा यहाँ की option A आपका right answer बन जाएगा वही समझ गये न question है पूछा जा चुका है नीचे दी गए आकरती में कितने तिर्बुज है तो यह आपको बताना है इसमें कितने तिर्बुज है देखे आपको कैसे करना है भाई मैंने आपको लेडी बता रखा है जब भी यह बीच में ऐसे डिवाइड होता है तो आपको क्या करना होता है नमबर डालिए उनको प्लस कर लिज़े निकी 1, 2, इनको प्लस करिए तो 1 और 2 कितना हो जाएगा 3 अब यह जितनी बार भी इसमें कट लगेगा उतनी multiply कर देंगे जैसे यह वाला हो गया 1, 2 तो यह कितना हो गया 1, 2, 3 तो यहाँ पर हम इसमें multiply कर देंगे 3 की, तो कितना हो जाएगा आपका 3 तियान हो, तो यह कितना हो जाएगा 9 तिरबुज बन जाएगे तो देख लिए जिसमें 9 आप option option A right answer हो जाएगा पर इसमें आप इसमें सभी में यह दो जोर कट लगाए हैं 1, 2 डाल के 3 पलस कर, 3 में 3 की इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर एक एक और इसमें कट लगा दें, तो आपको क्या करना का 1, 2, 3, 4, 4 इन सभी को पलस करें 2 और 3, 3 और 3 कितना हो गया, 6, 6 और 4, 10 तो 10 multiply क्या करेंगे, 1, 2, 3 1, 2, 3, तो यहाँ पर आप multiply कर दें, ठीक है तो इसी तरीके से आप क्युछ भी कर सकते हैं, इस टैप की question easily कर सकते हैं, ठीक है, चलें, next question पर चलते हैं next आपका question है, निमलिकित में से कौन सी आकरती गोरईयाओं, पक्सियों और चूहों के मद्य सम्मद को भली बाती दरसाती है, तो यहाँ पर देखिए जो गोरईया है, वो पक्सी हो सकती है, बट चूहां पक्सी नहीं हो सकता है इसका मतलब मैं यह बोल सकता हूँ, कि जो गोरईया है, वो पक्सी है तो एक आपका ऐसा वेंटाइग्राम देखना है, जो दो के बीच में इलेशन सो करो और एक को सेपरेट कर रहा हो, तो यह नहीं हो सकता, क्योंकि यह तीनों के बीच में इलेशन को सो कर रहा है यह भी तीनों के बीच में इलेशन को सो कर रहा है, तो यहाँ पर देखिए यह गोरईया और यह पक्सी हो जाएगा गोरिया पक्सी है और चुहां आपका लगो जाएगा तो option C right answer बन जाएगा ठीक है भई समझेगे ना आप इस चीज को आसा करता हूँ कि आपको समझ में आ रहा होगा जो वेंडाइगाम के question अनों इसको आप easily कर लेंगे क्योंकि इनको मैं करता हूँ option से जो option right answer हो सकता है उसको ठीक लगा देता हूँ ठीक है तो दोस्तो आज की वीडियो में था इतना ही आसा करता हूँ कि आपको वीडियो सारी समझ में आ गई होगी आपने सारे question attempt कर लिए होगे अगर वीडियो समझ में आई है अच्छे लगिए तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करिएगा और इसकी पीडियाप डाउनलोड आप कर सकते हैं topic study के टेलिगाम चैनल से जिसका लिंक नीचे description box में होगा या फिर आप direct search कर सकते है topic study टेलिग्राम पे और देखे दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया था कि RPF, RPF SI, RPF Constable, Group D, UP Video, ALP 72 सभी के लिए test available है link सभी के नीचे description box में दे दिया है वहाँ से जाईए बहुत अच्छे test है सबसे सबसे test है ठीक है और सबसे अच्छे test है यह मैं खुद search करके लेके आया हूँ मेरी खुद की कोई भी company से वो नहीं है बट यह अच्छे है और सच्छे है इसलिए मैं आपके link share कर दे रहा हूँ क्योंकि आपका फायदा तो मेरा फायदा है ठीक है तो discount आप ले सकते है topic study पे जो जितने भी topic study के student है सोरब SPL code यूज़ करके ठीक है बई चले फिर मिलते है नेक्स वीडियो में वीडियो को देखने बहुत बहुत धन्यवार आपका दिन सुबो